एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरा यूट्यूब चैनल में। जिन्होंने ctet का फॉर्म अप्लाई नहीं किया है, जो कि लास्ट डेट थी आज 19 अक्टूबर, तो आपकी लास्ट डेट को बढ़ा दिया गया है। अभी लास्ट डेट हो गई है 25 अक्टूबर, एक्सटेंड हो गई है आपकी ctet की लास्ट डेट। तो जिसको भी अप्लाई करना है वो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि 25 अक्टूबर आपकी लास्ट डेट हो गई है। रजिस्ट्रेशन के लिए आपकी लास्ट डेट है 25, करेक्शन के लिए है 28 अक्टूबर से लेके 3 नवंबर तक, ठीक है। और एग्ज़ाम का आपको पता ही है, एग्ज़ाम की डेट भी यहाँ पर आ चुकी है। आपके बार ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक। 16 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम है और 15 तक आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। तो ये थी एक अपडेट जो कि आपके साथ शेयर करनी थी। और ये है आपका फ़ीस स्ट्रक्चर जो कि जनरल और ओबीसी एसटी के लिए है। ये सब आपको पे करना है। अगर आप एक पेपर के लिए देते हो, अगर आप एक पेपर फिल करते हो तो आपका लगेगा थाउजेंड रुपीज़। अगर आप दोनों पेपर करते हो तो लगेंगे आपके बारह सौ रुपये, ठीक है। अगर आप दोनों पेपर अप्लाई करते हो तो जनरल एंड ओबीसी के लिए है बारह सौ रुपये फ़ीस, और अगर आप एक ही पेपर फिल करते हो सिंगल तो आपके लगेंगे थाउजेंड रुपीज़। तो ये एक अपडेट थी आपके साथ जो शेयर करनी थी। एक और डाउट है सभी स्टूडेंट्स के मन में, क्या हम बीएड कि हम B.Ed 1st year में हैं, हम अप्लाई करें या ना करें, हमारा एलिजिबल होगा या नहीं, हमारा वैलिड होगा या नहीं। तो या तो आप B.Ed 1st year में हैं अभी, या आप B.Ed 2nd year में। सेकेंड ईयर वाले तो ऑलरेडी एलिजिबल हैं, लेकिन जो फर्स्ट ईयर वाले हैं वो एलिजिबल हैं या नहीं, इस बात को छोड़ो। सभी को अप्लाई करना है ctet का फॉर्म, जो कि अभी B.Ed 1st year में हैं भी या फिर B.Ed 2nd year में हैं, सभी को। क्योंकि आपको एक बार अपना एग्ज़ाम ज़रूर दे के देखना है कि आपका एग्ज़ाम ctet का आता कैसे, क्योंकि आप टीचर बनने जा रहे हो, आगे भी आप एग्ज़ाम दोगे और गवर्नमेंट का कोई भरोसा नहीं है। हो सकता है कि आगे चलकर जिन्होंने B.Ed 1st year में ही अपना जो ctet है वो क्लियर कर लिया, उसको आगे चलकर वैलिड कर दे। जैसे अभी ctet के लिए नोटिफिकेशन आई है कि हरियाणा में वैलिड कर दिया गया है ctet, तो गवर्नमेंट का कुछ नहीं पता। सभी अपना फॉर्म फिल ज़रूर करेंगे ctet के लिए, या वो B.Ed 1st year में है या वो B.Ed 2nd year में है। B.Ed 1st year वालों के लिए यहाँ पर एक प्लस पॉइंट ये भी हो जाता है कि जो आपका सिलेबस है B.Ed 1st year में, वही मोस्टली आपका जो ctet में है वो देखने को मिलता है। कि जैसे आपका फर्स्ट पेपर होता है Childhood and growing up का, वो आपका थर्टी मार्क्स में आता है। Contemporary india and education है, लर्निंग एंड टीचिंग है, ये तीन पेपर आपके कंपलसरी होते हैं। तो इन्हीं तीन पेपर में से आपको ctet में एग्ज़ाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जो आपका फर्स्ट पेपर है कम्प्लीटली थर्टी मार्क्स में आपको आएगा वो।
और यहाँ पर आपके ctet की भी तैयारी हो जाएगी, प्लस आपके एग्ज़ाम की तैयारी भी साथ साथ होती रहेगी। लास्ट में जाकर आपको ये नहीं लगेगा कि हमें B.Ed 1st year का कुछ भी नहीं आता है। और अगर आप एक या दो मार्क्स में ctet में रह जाते हो तो आपको पता होगा कि आपने कहाँ मिस्टेक की है अपने एग्ज़ाम में, या फिर आप कहाँ पर आपकी तैयारी में कमी है और आपको कितना इम्प्रूव करना चाहिए। अगर आपका क्लियर भी हो जाता है तो आपको ये प-, ये भी पता चलेगा कि आप अपने मार्क्स को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हो, कहाँ पर आपने गलती करी है, ये सब सारी चीज़ें होती हैं। तो सभी से मैं रिक्वेस्ट करूँगी, जो भी B.Ed 1st year में है अभी या सेकेंड ईयर में है, सभी अपना फॉर्म अप्लाई ज़रूर करें ctet का, ठीक है। और जो आपका पेडागोजी का सब्जेक्ट होता है, किसी का साइंस है, किसी का सोशल साइंस है या फिर मैथ है, तो उन पेडागोजी के सब्जेक्ट्स में से कम्प्लीटली 60 मार्क का आपका, आपके मार्क्स का क्वेश्चन आते हैं ctet में। जो आपने B.Ed 1st year में टीचिंग सब्जेक्ट सेलेक्ट किया हुआ है, किसी ने सोशल साइंस किया है, हिंदी और सोशल साइंस मान लीजिए, तो दोनों में से आएंगे। हिंदी का भी थर्ट-, 30 मार्क्स में आता है, सोशल साइंस का 60 मार्क्स में आता है। तो कम्प्लीटली तैयारी आपकी B.Ed 1st year में ही हो जाएगी, आपको अलग से कोचिंग भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसीलिए मैं कहती हूँ यहाँ पर B.Ed 1st year की भी आपकी तैयारी हो जाएगी, प्लस आपकी ctet की भी तैयारी हो जाएगी। तो कोई भी कैंडिडेट ये मन में डाउट है कि मैं अप्लाई करूँ ctet या ना करूँ, तो सभी को अप्लाई करना है, ठीक है। एक बार अपना एग्ज़ाम ज़रूर ले-, दे के देखें। और यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा कि कैसे आपको ctet का फॉर्म अप्लाई करना है। जिन्होंने न्यू रजिस्ट्रेशन करना है वो न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे और ये है आपका फॉर्म जो कि आपको करना है। यहाँ पर I have download ये सब करके आपको क्लिक टू प्रोसेस पे। अगर कोई स्टूडेंट ये चाहता है कि मैं कम्प्लीटली आपको फॉर्म फिल करके दिखाऊं कि कैसे कैसे ctet का फॉर्म फिल करा जाता है, कौन-कौन से कोड हैं जो कि आपके आएंगे, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। आपके कमेंट पर मैं ctet का फॉर्म कैसे अप्लाई करते हैं, वैसे तो बहुत सारी वीडियो हैं, लेकिन आप चाहते हो कि बताऊं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, ठीक है। अदरवाइज़ सभी को ctet का फॉर्म फिल ज़रूर करना है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और अपना कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। तो आज के लिए था बस इतना ही। हम ctet की तैयारी बहुत जल्द स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you.